पैदल ना चलने के अठा मुकसान इसे जानकर ही आप कल से पैदल चलना नहीं दौडना चलू करेगे चलो इसके बारे में मैं बात्चीत करता हूँ मेरा ना मैं डॉक्टर दीपक्रेकर मैं मनुविकार सेक्स रोख सम्मोहन तथा व्यसन मुक्टद्नियू महाराश्ण में चालीस साल से अकॉला में प्रैक्टिस करा हूँ मैं एक बिजनेस को चूट ट्रेनर हूँ मोटिवेशनल स्पीकर हूँ मैं आज आपको उताने माला हूँ कि पैदल ना चलने के अठा नुकसान कों से इसके पहले मैंने वीडियो में डाला था कि पैदल चलने से कितने फायदे होते है पैदल चलना कैसे है किस तरह का चलना है रोच के चलने में हमने क्या इंक्लूड करना चाहिए जिस तरह से हमारा चलना ज्यादा हो जाएगा तो वो जरूर वीडियो आप दिखिएगा अब हम देखेंगे कि आप पैदल चलते नहीं है तो कितना नुकसान अपने आपको रोच कर रहा है आपके पास में होना चाहिए चलने के लिए और वो है कि मेरी सहत का ख्याल मैंने रखना है बद एक ही कारण आप चलना चालू करेंगे तो सहत आपकी बहुत बढ़िया हो जाएंगे नहीं चलते हैं तो क्या प्रॉब्लम से नंबर एक आपका वजन बढ़ता है और मोटा पा ह मतलब हम खाना जो खाते है उसका कभ़ो नोगे पाना चाहिए ना अचलने में होती है वह यह खपते नहीं है तो हमारा वजन बढ़ेगा वजन बढ़ता है नंबर एक नंबर दो आपके हाट के प्रॉब्लम से यह थिया आप चलते हैं आपका दिल जो इपका ब्लड करना है BP बढ़ाने का है तो जरूर घर पे बठेगाव चलिका मतुत नंबर 3 आपको डायपीडेश होने के चांसेश पुरे-पुरे बढ़े जाते हैं कि हम खाना खाते हैं ऊसमें काफी जुलिन आता तो इमर उसका काम नहीं होता है और उससे फिर डायबीटीस और बढ़ते रहता है यदि आप चलना चालू करते तो डेफिनिटली आप डायबीटीस से मुक्ति पाओगे यदि आपको होंगा भी नहीं नमबर चार आपको घुटने के दर्द नहीं होगे जो लोग चलते हैं ना उनको घुटने के दर्द नहीं होते हैं उनके घुटने जब हो तंदुरस्त रहते हैं और एकदम फिट रहते हैं और घुटने के दर्द उनको होते नहीं है नमबर पांच आपकी मास पेश्यां जो ह और शाम को आपका पूरा जूस निकला हुआ रहेंगा आपकी पुरी गैरेंटी खतम वारंटी खतम और आपको असे लगता है कि अब कब जाके सोजाओं तो मास पेशिया आपकी पाउरफुल करना है तो चलना बहुत अच्छा है और चलना जरूरी है नंबर छे आपकी कारेक ऑघाइम लागया ड्रॉडटिवीटी आपके कम हो जाएंगा का एकाम छाम करने के लिए आधा गंटा लगता है तो काम एक हैंटा लागेंगा काम करने केностью को इसे आपकेल ढूरता होता करोर्थ होते हैं फेपड़े मजबूत रहेंगे तो naturally blood circulation oxygen circulation बहुत अच्छा रहेंगा और काफी सारी जो अस्तमा जैसी बीमारी है वो नहीं होंगी और आप बहुत फिट रहेंगे नंबर आठ आपका पॉस्चर जो है वो आपका अच्छा रहेंगे जब आप चलते हो तो आप ऐसा चलते हैं बिल्गुल खंदे से उपर करके सिनात तान के ऐसे चलते हैं आप फास्ट तो आपका पॉस्चर जो है वो 40 मिनिट एक घंटा ऐसा एकदम स्तिर और कड़क और स्ट रहता है आप चलते नहीं तो आप इसे जुक के बैठेंगे जब घर में बैठें तो टीवी देखेंगे तो आप बहुत बेकार पॉस्चर में बैठेंगे तो चलना इदी चालू नहीं करते हैं आप आपका पॉस्चर जो है वो जुक जाएंगा जल्दी और कोई भी पहचान संसता रहती है और व को आप चलते हैं तो असे मिल जाता है क्या होता है कि ऑस्ट्टीश होता है हड़्िया कमज़र हो जाती है और नैचेरली जब इक है थोड़ा बिक हो गया तो तुरहना सक्ट्र होने का चैंसस है यह श्लिया मजबूत करना तो आपको चलन बहुत ही नंबर दस पाचन क्रिया पचन संस्ता जो हमारी आप चलते हैं तो पचन संस्ता एक्टीव है यह बैठे हैं चलेंगे नहीं तो आप भूता नहीं है बेजल डौन हो जाता है चीजिए अंदर धम होती जाती है और पचन क्रिया एकडम ठंडी बहुत slow हो जाती है जिससे आपको फिर भूग भी लगेंगे ने बैटे बैटे फिर आपको इस तो भी खाएंगे फिर बैटेंगे और खाएंगे और उससे आपका बजन और भड़ता जाएगा नमबर ग्यारा आपका दिमाग का स्वास्ति जो है वो चलने से बहुत अच्छा होता है जब आप चलते हो तो आपके दिमाग की जो कंडिशन है हर्मोन से उसका इंबेलन्स ठीक हो जाएगा आप बाहर जाते हो लोगों से मिलते है तो उससे भी आपको अच्छा लगेगा और आपकी anxiety level जो है depression level वो कम हो जाती है depression कम होता है ent सेवास्ति डिमाग का स्वास्ति जो है नमबर बारा आपकी energy जो है बहुत अच्छी रहेंगी आप चलते हो तो आप बहुत ही energetic feel करते हो जोश में रहते हो आप गुमके आजाओ पैल चलके आजाओ बहुत अच्छा आपको कोई भी बिमारी के लिए प्रतिकार करने की आपकी जो क्षमता है वो बढ़ जाती है इम्मिनिटी लेवल तो वो इसलिए यदि आप चलते नहीं है तो इम्मिनिटी लेवल आपकी कम हो जाएंगी प्रतिकार शक्ते कम हो जाएंगी और आपको कोई भी बिमारी जल्दी लग स सकती है नंबर चाओदा जो लोग चलते हैं उनको अच्छी ना दिया जो चलते नहीं है उनकी नीन बहुत इस्टफ होती है चलने से ठकाना दिया और नीन अच्छे लगेंगे चलेंगे नहीं आप एक्जरसाइज नहीं करेंगे तो आपकी नीन खराब हो जाती है नंबर बिलकुल मलम नेचर में जो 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 गैसे से वो अंदर जाएंगे और आप बहुती फितव और तन दरस्त應該 नन्मबर सोलह जब आप घुमने जाते हो चलनय जाते तो आपको खुशें हैं जब फिल गुड हर्मोन सिखिड होते हैं, तो आपको अच्छा लगता है, नैचरली, खुशें मिलती है, तो आप खुशें से आप दूर हो जाते हो, यदि आप चलना नहीं करते हो, चलते हैं नहीं हो तो, नमबर सतरा, आपके रिष्टे अच्छे बनते हैं, क्या होता है कि ह हर गाव में कम्यूनिटी है, चलने वालों की, आपके रिष्टे अच्छे बनते हैं, लोग एकटा जमा हो जाते हैं, और एकटा जाके गुरूप में जाके चलते फिरते हैं, एक दुसे के विचार, लोगों को मालूम पढ़ते हैं, रिष्टे अच्छे बन जाते हैं, और बहुत ही आपको अच्छा लगता है, वो लोग जो जाते नहीं हैं, उनके रिस्ते अच्छे होते नहीं हैं, नमबर अठरा, आपको जल्दी बुढ़ा पाजाएगा, क्योंद है कि जब आप लोगों से मिलते हैं, तो कुछ लोग ऐसे रहते हैं, जो एक एज के रहते हैं, तो गैरेंटी वारेंटी सब खतम हुई रहती है, और लोग अभी मरने का इंतजार करते हैं, तो ऐसा नहीं होते हुए, आपको बहुत अच्छा लगेगा, अठा वन क्या, अठा नभी भी होगे, तो भी आप बहुत अच्छा लगेगा, और आप बहुत अच्छे स्वास्ते मे आखरी तक रहेंगे, तो यह अठा नुकसान आपको होते हैं, यदि आप चलते नहीं हैं, तो मैं आपको जरूर रिक्वेस्ट करूँगा, कि आपने डिफिनिटली चलना शिये हैं, चलना बहुत अच्छा वियाम है, क्या होता है कि हमको चलना इतना महत्वका लगता नहीं इक्सरसाइज करना इतना महत्वका लगता नहीं है, उसके बदले बैटके मैच देखना अच्छा लगता है, मैच देखूँगा तो मज़ा आता है, और मैच देखते रहता है कि लोग खाते रहते, घरी प्रोडक्ट्स है, जंक फूर्स है, बैटेंगे, खाएंगे और मोट होते जाएंगे, तो यह ना करते हुए, आप यदि चलते हैं और यह इंपोर्टन बात है, बहुत ही महत्व पूर्णा बात है, खुद का ख्याल रखना, तंदृस्त रहना यह बहुत ही महत्वकी है, आपने ख्याल रखना है, जैसा मैंने बता है कि स्ट्रेस मेनेजमेंट क आपके दोस्तों का ख्याल रखो, क्योंकि यह वर्थ इट, यह आपको अच्छा लगा, जो लोगो शेर करो, मांसिक स्वास्ति के लिए, टेंशन के लिए, स्ट्रेस के लिए, यदि आपको कुछ चाहिए, तो आप नीचे दिएवे नंबर पर कॉल कर सकते हैं, थैंक्यू आपके बंको.